टेस्ट Cross का मतलब है कि आपके घर के गमले में, ठीक है, आपके घर के गमले में क्या है, एक टॉल प्लांट लगा हुआ है। कैसा है? टॉल प्लांट है, ड्वार्फ नहीं है। पी प्लांट ही बिठाइए, किसी भी केस पे आप बना सकते हैं। एनसीईआरटी ने शायद फ्लावर कलर पे बनाया है। मैं टॉलनेस ड्वार्फनेस आप बच्चों को ज्यादा आसान लगता है तो हमेशा उसे बताती हूँ, ठीक है। किसी पे ही बनाइए, बात वही है, कॉन्सेप्ट होना चाहिए, आप बना सकते हैं किसी भी केस पे, ठीक है। कुल मिला के यहाँ पे मॉरल ऑफ the story ये है कि जो प्लांट यहाँ पे आपको दिख रहा है, जो यहाँ पे आपके पास गिवन प्लांट है, ठीक है, कैसा है ये? टॉल है। कोई दिक्कत किसी को? कैसा है ये? टॉल है, ठीक।
Tall.
टॉल है, इसका ये मतलब है कि दो क्वेश्चन अराइज होता है यहाँ पे। ये टू क्वेश्चंस अराइज होते हैं कि इट्स जीनोटाइप, जब हम लोग बात करते हैं किसकी, इसके जीनोटाइप की, ठीक है। तो इसका जो जीनोटाइप है, इट्स जीनोटाइप में भी capital T capital T,
Yes. Yes, ma'am.
इसका जीनोटाइप ऐसा भी हो सकता है, या फिर जो इसका जीनोटाइप है, ठीक है, इसका जो जीनोटाइप है वो कैसा हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है।
Capital T small t. Capital small t.
अब लगा है आपके घर के गमले में, आपको क्या पता इसका जीनोटाइप ऐसा है कि ऐसा है। बात समझ आई मेरी? जो मैं बोल रही हूँ मेरी बात समझ आ रही है?
Yes. Yes, ma'am.
लगा तो है आपके घर के गमले में, आपको क्या पता कि उस बेचारे का जीनोटाइप क्या है, कैपिटल टी कैपिटल टी है या फिर कैपिटल टी स्मॉल टी है, आपको यहाँ पे बात समझ नहीं आ रही, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे एक तरीका निकाला। क्या तरीका निकाला? तो तरीका ये निकाला कि हम लोग इस केस के थ्रू चेक करना स्टार्ट करेंगे कि आखिर उसका जीनोटाइप है क्या। पहले मैं पूरा समझा दूँगी फिर डेफिनेशन लिखती हूँ इसकी। आपने जैसे डोमिनेंस वाला केस कैसे याद करके आपने खुद ही सुना दिया उधर से मुझे, तो मैं पहले पूरा ये बना देती हूँ, उसके बाद आप खुद ही डेफिनेशन बोलेंगे, मुझे बताना भी नहीं पड़ेगा, ठीक है। यानी अभी अभी मैंने आपको जो बात बोली है उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे कहना चाह रही हूँ कि जो यहाँ पे टू केसेस हैं, उन टू केसेस में इट्स जीनोटाइप में भी हम गारंटी नहीं दे रहे हैं, हम नहीं ले रहे हैं यहाँ पे गारंटी, हम बोल रहे हैं हमें नहीं पता, ठीक है। और इसका केस है वो कैपिटल टी स्मॉल टी भी हो सकता है, ठीक है। क्या किया जाए अब? तो करना ये है कि हम लोगों को इस पौधे को, मतलब ये जो है एक बार इसकी क्रॉसिंग जो है स्मॉल टी स्मॉल टी, हाँ इसकी गारंटी जरूर है। और इधर भी हम लोगों ने क्या किया, small T small T. NEET का सैंपल पेपर जाके देखिए, मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको ना मिले तो मेरा नाम बदल दीजिएगा, मैं बोलती हूँ हर क्लास में क्योंकि मैं श्योर हूँ इसलिए बोलती हूँ। देखिए पूछा गया है नीट के एग्जाम में क्वेश्चन कि टेस्ट Cross करने के लिए इसमें से किससे क्रॉसिंग कराई जाती है, इसमें से किससे क्रॉसिंग कराई जाती है, ठीक है। एक रफ पेज लेते हैं हम लोग और उससे मैं आपको समझाती हूँ मैं क्या बोलना चाह रही हूँ कि जब आप क्या कर रहे हैं, टेस्ट Cross कर रहे हैं, तो टेस्ट Cross कराने के लिए आप क्रॉसिंग किससे करा रहे हैं, चार ऑप्शन है आपके पास, ठीक है। लिखा रहेगा यहाँ पे डोमिनेंट अलील, पहले बात तो अलील, अब जिस बच्चे को कुछ आता ही नहीं है उसके लिए तो राम रहीम बराबर है ना, उसके लिए तो सारी चीजें बराबर है, ठीक है। पहले लिख दिया डोमिनेंट अलील, फिर क्या लिख दिया यहाँ पे, हेट्रोजाइगस, हेट्रोजाइगस जीनोटाइप, ठीक है। और एक यहाँ पे लिखा रहता है रेसेसिव ट्रेट और फीचर। रेसेसिव ट्रेट जो है ना, जैसे कैसे मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था पिछली क्लास में, मैंने पूछा कौन सा ऐसा केस है जो ट्रेट मतलब गुण लिख दिया मैंने यहाँ पे, कौन सा ऐसा फीचर है जो बेचारा अपने आप को सिर्फ होमोजाइगस कंडीशन में सॉल्व करेगा, ठीक है। तो अरुणिमा ने आंसर दिया था कि रेसेसिव ट्रेट, याद आया, होमोजाइगस ट्रेट। तो यहाँ पे लिखने की बजाय इसने क्या किया, रेसेसिव ट्रेट लिख दिया। ये बता नहीं रहा है कि मैं बोलना चाहता हूँ कि ये बेचारा सिर्फ अपने आप को होमोजाइगस कंडीशन में ही एक्सप्रेस कर सकता है, ठीक है। यहाँ पे डोमिनेंट अलील लिखा है, यहाँ पे इसने लिख दिया dominant trait, dominant trait. Question का सही आंसर क्या है? क्वेश्चन का सही आंसर है रेसेसिव ट्रेट। ये पत्थर की लकीर है, इसको हम नहीं बदल सकते, यानी कि ये गारंटी है कि आप किसी भी फीचर से कराइए, जैसे मान लीजिए व्हाइट वाला एक स्मॉल are small are कुछ वायलेट डब्लू डब्लू करके एनसीईआरटी ने बना रखा है, कोई रेड व्हाइट करके, जरूरी नहीं इनकम्प्लीट डोमिनेंस वाला किसी और फ्लावर का कोई केस बना रहा है, कई इससे करते हैं। मैं अभी जो आपको बता रही हूँ स्मॉल टी स्मॉल, कुल मिला के बात ये है कि आप जब भी टेस्ट Cross करने के लिए क्रॉसिंग कराएँगे हमेशा ही रेसेसिव ट्रेट से। अगर किसी बच्चे के दिमाग में क्वेश्चन है कि मैडम किसी और से क्यों नहीं करा सकते, तो उसका आंसर अभी अभी तुरंत आपको मिल जाएगा। ये देखिए, ये केस है, हम लोग आगे बनाने जा रहे हैं। अभी तक जो मैंने आपको बात समझाई है, जो आपकी बात दिमाग में मैंने बात डाली है, वो ये है कि मैं यहाँ पे कहना चाहती हूँ कि आपने क्या किया है यहाँ पे, जो क्रॉसिंग कराई है वो हमेशा ही किसके साथ? रेसेसिव ट्रेट के साथ आपने यहाँ पे Cross कराया है, ठीक है। तो रेसेसिव ट्रेट के साथ जो आपने यहाँ पे क्रॉसिंग कराई है तो इसका पनेट स्क्वायर बनाइए, ठीक है। इसमें तो महारत हासिल अब आप लोगों को, किसी बच्चे को कोई दिक्कत ही नहीं है इसमें। देखिए कौन सा इंटरेस्टिंग फैक्ट निकल के सामने आता है। कैपिटल टी कैपिटल टी, छोटा सा ही बनाइएगा, नीचे एक लाइन लिखना है मुझे दोनों बॉक्स में। खैर आप लोग तो नोटबुक में कर रहे हैं, आप लोग कोई दिक्कत नहीं है। और फिर आपने इसकी क्रॉसिंग किसके साथ कराई है? स्मॉल टी के साथ। Small T small T recessive वाला जो केस है ना, इस बेचारे में कोई मिलावट नहीं है, गारंटी देता है, हंड्रेड परसेंट गारंटी, गारंटी के साथ आता है कि ये होमोजाइगस केस ही है, ठीक है। हम लोग यहाँ पे बिठा देते हैं capital T small T, capital T small T, capital T small T and capital T small T, ठीक है। फिर हम लोग यहाँ पे आते हैं इस वाले साइड में, ठीक है। टेबल एक्चुअल में ये बच्चों को मैं कहती हूँ कि आप क्या कीजिए, यहाँ पे एक लाइन डाल दीजिए, एक्चुअल में टेबल है ये। और फिर इधर क्या कीजिए आप, सेम पनेट स्क्वायर जो है इस केस को उठा के, सेम का मतलब ये नहीं इसी को उठा के बना दिया, यहाँ पे जो आपको बनाना है that is capital T small T and small T small T. जिस घर के गमले में आपको पता नहीं चल रहा था कि क्या होगा उसका फिनोटाइप जीनोटाइप, अब ये बताएगा खुद कि मेरा जीनोटाइप क्या है और मेरा फिनोटाइप क्या है, दोनों बातें ये खुद ही क्लियर करेगा, ठीक है। यहाँ पे हम लोग मेल रिप्रेजेंट कर रहे हैं और इस केस में हम लोग फीमेल रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। फटाफट बिठाइए, capital T small T small T small T capital T small T small T small T, ठीक है। अब अगर हम लोग जीनोटाइप फिनोटाइप देखना स्टार्ट करें, भाई इधर तो ऑल टॉल है, कोई दिक्कत इसमें किसी को नहीं, इधर तो सारे बच्चों को क्लियर है कि ये भी क्या है, टॉल है, ये भी क्या है, Toll है, ये भी क्या है, टॉल है, ये भी क्या है, टॉल है, ठीक है।
Yes ma'am. Tall.
और इधर आपको क्या दिख रहा है, ये क्या है, Toll है, ये क्या है, ड्वार्फ है, ठीक है, ये क्या है, टॉल है, और ये क्या है, Dwarf है।
Tall. Dwarf. Tall. Dwarf. Dwarf.
इधर की कहानी तो ठीक है, आपके पास यहाँ स्पेस होगा इस फॉर्मेट पे, यहाँ पे भी आपको लिख लेना है। इधर देखिए जीनोटाइप फिनोटाइप में फटाफट लिखती हूँ यहाँ पे। यहाँ पे जब आप देखते हैं जीनोटिपिक रेशियो क्या देखते हैं? जेनोटिपिक रेशियो। तो ये जेनोटिपिक रेशियो जो यहाँ आपके सामने निकल के आता है, that is capital T small T ratio small T small T. कोई तीसरा चौथा केस है क्या? नहीं। Capital T small T two and small T small T two, काट के वन रेशियो वन कई जगह पे लिखा रहता है, वो भी सही है, ठीक है। फेनोटिपिक रेशियो पे चलते हैं, किस पे चलते हैं? फेनोटिपिक रेशियो पे चलते हैं। फेनोटिपिक रेशियो आप जब यहाँ पे देखना स्टार्ट करते हैं तो फेनोटिपिक रेशियो आएगा आपका वही as it is tall ratio dwarf, ठीक है। तो ड्वार्फ टॉल जो है यहाँ पे दो है, ड्वार्फ जो है यहाँ पे दो है। अच्छा मुझे एक बात बताइए, यहाँ कोई ड्वार्फ हुआ क्या यहाँ पे इस केस में?
No ma'am.
नहीं हुआ। यहाँ पे, यहाँ पे कोई भी ड्वार्फ नहीं हुआ। तो जब आपने, मैंने दो यहाँ पे दो टेबल की प्रोबेबिलिटी बनाई है, हो सकता है जब आपने रिसेसिव ट्रेट के साथ क्रॉसिंग कराया हो, एक ड्वार्फ पौधा उठाया आपने छोटा, दूसरा, और उसके साथ आपने क्रॉसिंग का क्या मतलब है, एंथर में से वही पॉलन ग्रेन निकला, फिर स्टिग्मा पे दूसरे के स्टिग्मा पे लैंड कराया गया, फिर देखा जाता है कैसा पौधा बनता है उसे, यही तो है, है ना। तो वहाँ पे आपको घबराने की जरूरत नहीं, क्रॉसिंग क्रॉसिंग का क्या मतलब है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे कंक्लूजन ये निकलता है कि यहाँ पे इस साइड में जब हम लोग कंक्लूजन देखना स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे जो कंक्लूजन निकलता है वो ये निकलता है, hence proved that the genotype, genotype of the provided plant is, specimen भी मैं बोलती हूँ बच्चों को भी लिख दीजिए, plant is capital T capital T. कोई दिक्कत इसमें किसी को? अगर एक भी स्मॉल टी बैठा, अगर एक भी क्या हो गया स्मॉल टी बैठा, तो फिर तो ये बेचारा जो है टॉलनेस, मतलब सॉरी ड्वार्फनेस जो है वो कभी अपने आप को रिप्रेजेंट कर ही नहीं सकता। तो यहाँ पे ये गारंटी दे रहा है, खुद ही बोल रहा है कि मैंने प्रूफ कर दिया कि मेरे पास जो जीनोटाइप है वो दोनों कैसे है, डोमिनेंट अलील को कैरी करने वाले हैं। इसमें कोई दिक्कत किसी को? ठीक है, इस साइड का कंक्लूजन भी वैसे लिख देते हैं हम लोग यहाँ पे, as it is same statement होगा। यहाँ पे जो कंक्लूजन है वो यहाँ पे इसी तरीके से लिखा जाता है। स्टेट बोर्ड्स के क्वेश्चंस में मैंने देखा है, इसको पता नहीं कैसे पाँच नंबर का डाल दिया है। बोर्ड एग्ज़ाम में आपके सीबीएसई बोर्ड में आप लोगों को ये थ्री मार्क्स का क्वेश्चन कंफर्म छोटा सा है, दो, मेरे ख्याल से डेढ़ मिनट में बच्चे बनाते हैं इसको। बहुत आसान है, कुछ है नहीं यहाँ पे। यहाँ पे भी वैसे ही लिखेंगे हम लोग। Hence proved that, hence proved that the genotype the genotype of the provided plant of the provided plant is capital T small t. अच्छा कैपिटल टी स्मॉल टी है तभी तो इस ड्वार्फ की कुवत हुई है ना कि ये एक्सप्रेस कर पाया है अपने आप।